प्यारे बच्चों, स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल Jareda online classes में। बच्चों देखिए, आप सभी के परीक्षाएँ शुरू होने वाली हैं, ठीक है। और जो बच्चों आपको मार्क्स बताए गए हैं, देखिए चालीस नंबर का आपका असाइनमेंट या प्रोजेक्ट्स आपको दिए जाएँगे, एग्ज़ाम्स होंगे। बाकी साठ नंबर आप लोगों को पहले ही बता दिए गए हैं कि किसके आधार पे आपको दिए जाएँगे। तो बच्चों जो आपको पेपर्स दिए जाएँगे, ठीक है, जो प्रश्न पूछे जाएँगे वो कुछ इस तरह से होंगे। तो बच्चों आप सभी वीडियो को एंड तक देखिए, समझिए और अपने एग्ज़ाम्स के लिए तैयारी कीजिए। देखिए बच्चों, यहाँ आज मैं आप सभी को कक्षा पाँच की विषय गणित की क्वेश्चंस बता रही हूँ। सही विकल्प का चुनाव कीजिए। देखिए बच्चों, आप लोगों को यहाँ कुछ प्रश्न दिए जाएँगे, जैसे वजन को मापने के लिए इकाई क्या है। बच्चों वजन को हम किसमें मापते हैं, तो यहाँ हम लिखेंगे किलोग्राम में, ठीक है। दूरी को हम नापते हैं किलोमीटर में, सेंटीमीटर लंबाई को, ठीक है। और जो मीटर है, लीटर है, वो जैसे पानी हुआ या दूध हुआ, इसको हम लीटर में नापते हैं, ठीक है। तो बच्चों आप सभी को देखिए यहाँ समझ में आया होगा कि इस तरह के आपसे प्रश्न पूछे जाएँगे, ठीक है। और इस तरह के प्रश्न आपसे पूछे जाएँगे तो आपको सही विकल्प चुन के यहाँ पे निशान लगाना है। नब्बे डिग्री के कोण को क्या कहते हैं? पच्चीस पैसे एक रुपये का कौन सा भाग है? जैसे पच्चीस पैसा एक रुपये का कौन सा भाग है, यहाँ पचास पैसा भी पूछ सकते हैं हमसे। पचास पैसा होता है आधा, पच्चीस पैसा होता है एक बाई चार। एक किलोमीटर का एक बाई दस भाग कितना होगा? अगर हम दो वर्गों को जोड़ते हैं तो नई आकृति क्या बनेगी? ठीक है बच्चों, अगला प्रश्न देखिए, सत्य व असत्य कथन। 900 मीटर एक किलोमीटर से ज़्यादा होता है। देखिए बच्चों, 900 मीटर एक किलोमीटर से ज़्यादा होता है। एक किलोमीटर में बच्चों हज़ार मीटर होते हैं। सॉरी, देखिए बच्चों ये होता है वन थाउजेंड मीटर के बराबर, ठीक है। अब जैसे यहाँ किलोमीटर में पूछा, यहाँ किलोग्राम में पूछ सकते हैं, लीटर्स में पूछ सकते हैं, ठीक है। कैरम बोर्ड की आकृति वर्गाकार होती है। एक बाई चौथाई घुमाव पर पवन चक्की की आकृति समान रहती है। एक दिन का दो बाई तीन भाग सोलह घंटे होते हैं। तो बच्चों देखिए एक दिन में कितने घंटे होते हैं, चौबीस। उसका दो बाई तीन भाग हम करेंगे तो कितना होगा, करके देखते हैं। तो ये हमारा सही है, ठीक है। अब जैसे एक दिन का एक बाय तीन भाग पूछेंगे, एक बाय तीन कितना होगा, तो एक बाय तीन हम करेंगे तो ये हो जाएगा आठ, आठ घंटे, ठीक है। इस तरह से आपसे अलग-अलग प्रश्न पूछ सकते हैं।
निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। नी, नीचे दी गई आकृतियों में समरूपता की रेखा खींचें। आपको यहाँ आकृति में समरूपता की रेखाएँ खींचनी है। यहाँ पे बच्चों ये आकृति दे रखी है, आपको कोई और आकृति दे देंगे, जैसे इस तरह से दे देंगे, ठीक है, या फिर कोई और आकृतियाँ आपको नीचे दे देंगे। नीचे दिए गए सेमी वर्ग ग्रिड में बने डाक टिकट का क्षेत्रफल और परिमाप बताइए। जैसे बच्चों यहाँ पे डाक टिकट है, यहाँ पे आपको कोई और जैसे एनवलप दे दिया, या फिर कोई किताब दे दी, या फिर कोई कैरम बोर्ड दे दिया, ठीक है, उनका भी आपसे यहाँ क्षेत्रफल और परिमाप पूछ सकते हैं। अगला प्रश्न देखिए बच्चों, दो बाय तीन की चार तुल्य विभिन्न लिखें। सार्डिन मछली की कीमत रुपये चालीस किलोग्राम है, मतलब एक किलो जो मछली है उसकी कीमत चालीस रुपये है। आपके पास कुल राशि दो सौ रुपये है, इस राशि से आप कितनी मछलियाँ खरीद सकते हैं? तो बच्चों देखिए दो सौ रुपये हैं, एक किलो चालीस रुपये की आती है, तो हम दो सौ का चालीस से भाग देंगे तो यहाँ आ सकती है पाँच किलो मछली आ सकती है, ठीक है। ठीक है, मतलब पाँच मछलियाँ हम खरीद सकते हैं। इस तरह से जैसे बच्चों हमें और दे देंगे कि भाई आपके पास सौ रुपये हैं, कीमत बीस रुपये है, तो इसका हम निकालेंगे तो यहाँ भी हमारा पाँच आ जाएगा। तो बच्चों यहाँ पे बस ये कुछ प्रश्न के नाम चेंज कर देंगे, ठीक है, यहाँ चीज़ों के नाम बदल देंगे, यहाँ पे संख्याएँ बदल देंगे, लेकिन प्रश्न कुछ आपके इस तरह से ही रहेंगे। सेमी ग्रिड में दी गई आकृति को इस प्रकार पूरा करें कि इसका क्षेत्रफल दस वर्ग सेमी हो जाए, ठीक है। चित्रात्मक प्रश्न आपसे दिए जाएँगे कि निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए, घड़ी की सुइयों से अधिक कोण बनाइए और समय भी बताइए। अब देखिए बच्चों, आप सभी को घड़ी बनानी आनी चाहिए कि घड़ी के अंदर कौन-कौन सी तो हाथ होते हैं, सुइयाँ होती हैं, ठीक है। और आप सभी को समय देखना भी आना चाहिए। जैसे ये घड़ी दी गई है, छोटी सुई तीन पे है, बड़ी सुई बारह पे है, तो ये बज गए तीन, ठीक है। छोटी सुई एक पे है और बड़ी सुई आठ पे है, तो ये कितने बज गए, एक बज के चालीस मिनट, ठीक है बच्चों। बनाकर दिखाइए कि नीचे दिए गए त्रिभुज को एक बाय चौथाई मोड़ और आधा मोड़ प्रदान करने के बाद वह कैसी दिखेगी, ठीक है बच्चों। इस तरह से जैसे कि आपको यहाँ ये दिया गया है कि आपको दूसरी इस तरह से दे देंगे या इस तरह से कोई भी आकृति आपको दे के प्रश्न पूछेंगे। वर्णात्मक प्रश्न देखिए, रोहन के पास बीस टमाटर और अठारह आलू है और वह एक बाई पाँच टमाटर और एक बाई तीन आलू सोहन को दे देता है। सोहन को कितने टमाटर और आलू मिले? जैसे बच्चों बीस टमाटर है, उसमें से उसने एक बाई पाँच सोहन को दे दिए, तो मतलब चार उसने सोहन को दे दिए, और अट्ठारह आलू है उसमें से एक बाई तीन उसने सोहन को दिए, तो मतलब छः आलू उसने सोहन को दे दिए, ठीक है। इस तरह से बच्चों आपसे और कोई प्रश्न जैसे एक बाई पाँच, एक बाई तीन है तो दो बाई चार भी कर लेंगे या दो बाय पाँच कर लेंगे, इस तरह से प्रश्नों को घुमा के आपसे प्रश्न पूछ सकते हैं। ठीक है बच्चों, सभी को समझ में आया। देखिए बच्चों, आप सभी वीडियो को ध्यान से देखिए और बच्चों आप अपने परीक्षाओं के लिए तैयारी कीजिए। उम्मीद करती हूँ आप सभी को मेरा वीडियो समझ में आया होगा। Thank you बच्चों।